आगे देखते हैं कि इन सब सिस्टम जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है टेक्नोलॉजी को देखा हमने तो वो आगे कैसे काम करेगा उसके बारे में भी एक पूरा सिस्टम रहता है ईएमएस जिसको बोलते हैं हम। तो जैसे एक मनुष्य के शरीर का पूरा कंट्रोल मनुष्य का ब्रेन करता है, उसी तरह एक गाड़ी का पूरा कंट्रोल ईएमएस यानी कि इंजन मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा किया जाता है। इसके मुख्य ब्रांच होते हैं, एक एक करके अलग अलग पार्ट में बांट दिया जाता है काम और फिर उस सारे काम को एक जगह ईएमएस में इकट्ठा कर दिया जाता है, जिसको आप अगर समझे आसान भाषा में तो जैसे कि इंजन ब्लॉक हुआ, आफ्टर ट्रीटमेंट यानी कि एग्जॉस्ट का आफ्टर ट्रीटमेंट जो परफॉर्मेंस चल रहा है मॉड्यूल का वो कैसा है, उसमें कोई प्रॉब्लम आया तो नहीं आ रहा है, वो डायग्नोसिस सिस्टम के थ्रू अगर उस मॉड्यूल को पर्टिकुलर मॉड्यूल को डायग्नोसिस करेंगे तो उसमें क्या फॉल्ट है, क्या डीटीसी है, वो डिटेक्ट कैसे करेंगे। फिर आपको व्हीकल का नेटवर्किंग यानी कि पूरी कैनवस वायरिंग का जो भी सिस्टम है, सेंसर्स हो गया, एक्चुएटर्स हो गया, वो सारे चीज़ इस कंट्रोल यूनिट के अंदर आपको एक ई प्रोम कहिए या फिर डिफरेंट टाइप के मेमोरी यूज होते हैं, जहाँ पे इन सब पार्ट, इन सब मतलब बॉक्स में यानी इन सब कंपोनेंट में कोई भी परेशानी आती है या वर्किंग में हो या फिर कोई भी इसकी वायरिंग में प्रॉब्लम आ रही है या फिर किसी प्रकार का भी इसमें त्रुटि आता है, तो ये ईएमएस को एक डायरेक्शन देता है और वहाँ पे एक फॉल्ट क्रिएट करता है, जिसे डायग्नोसिस टूल के द्वारा हम डिटेक्ट करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम आखिर कहाँ से आ रहा है और क्यों आ रहा है। तो अगर एक्चुएटर्स की बात करें तो बहुत सारे एक्चुएटर्स भी इसमें डाले गए, जैसे कि इंजेक्टर, एडब्लू डोजिंग मॉड्यूल, फिर आपको टर्बो का हो गया, आपको sensors more than 18 sensors use किए गए हैं जो डिफरेंट पैरामीटर्स को मेजर करता है, जैसे कि प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, फ्लो सेंसर हो गया, तो ये सारा चीज़ होता है। अब इसमें क्या है, ये जो जितना सिंपल दिख रहा है उतना इसका वर्किंग करने का उतना ही कॉम्प्लेक्स तरीका होता है। तो उसमें आपको एक सेपरेट मॉड्यूल डाला जाता है हर काम को आपका ये तो एक तरह से मॉनिटरिंग करने के लिए कि जैसे मान लेते हैं हमारा डोजिंग मॉड्यूल कैसे काम कर रहा है, एक डोजिंग मॉड्यूल को किस समय पे कितना यूरिया का छिड़काव करना चाहिए आपको एससीआर के बल में, भल में, ताकि वहाँ से जो एग्जॉस्ट गैस के साथ एनओएक्स आ रहा है वो फुली तरह से रिएक्शन करके जो बाहर गैस निकले वो नाइट्रोजन के रूप में निकले तथा हाई एच टू यानी कि पानी तथा सी ओ टू के रूप में निकले, जो कि लेस हार्मफुल है हमारे वातावरण के लिए। तो इन सब चीज़ों के आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में हमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको जो सिस्टम है डाला गया एक ये डायग्नोसिस सिस्टम के थ्रू हमारा यानी कि स्कैनर के थ्रू पता लगाएँगे कि आखिर हमारे जो नए नए यूनिट यूज किए गए हैं उसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है, उसमें क्यों मतलब डीटीसी कोड आ रहा है, उसका कहाँ से वायरिंग में प्रॉब्लम है, कहाँ से सेंसर में प्रॉब्लम है, कौन से एक्चुएटर का प्रॉब्लम आ रहा है, तो वो सारा सिस्टम एक डायग्नोस्टिक यूनिट के थ्रू कंट्रोल किया जाएगा। और एक बात ध्यान देने लायक है कि अब जो भी गाड़ी आएगी बी एस सिक्स में जितने भी हो, या लो कमर लो कमर्शियल व्हीकल हो या हाई वेट कमर्शियल व्हीकल हो, उन सब में एक मतलब आपको कहिए तो क्या बोलते हैं ओ बी डी टू, यानी कि ये रहना बहुत ही आवश्यक है, उसके बिना कोई गाड़ी आएगी नहीं, क्योंकि जिस हिसाब से इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डाले गए हैं गाड़ियों में, उसका मॉनिटर कर, परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के लिए एक ना एक कंट्रोल सिस्टम चाहिए, कंट्रोल लूप चाहिए, जो हमें बताएगा कि वो काम कैसे कर रहा है या फिर किस समय पे कैसे काम करना चाहिए। तो वो सारा कंट्रोलिंग सिस्टम आपको एक मेन यूनिट जो कंट्रोल यूनिट है यानी कि EMS है, वो सारा उसके थ्रू ऑपरेट करेगा। अगर उसमें किसी प्रकार की त्रुटि आती है, प्रॉब्लम आती है, तो एक फॉल्ट जनरेट करेगा, फिर आपको एक मेन स्ट्रक्चर यानी EMS में आपको स्टोर कर देगा, फिर उसे हम डायग्नोस्टिक सिस्टम के थ्रू डिटेक्ट करेंगे कि वो आ, क्या फॉल्ट है। और वहीं पर बात करें कि जब ये नया चीज़ में कोई भी आपको, जैसे हमने बदला किसी चीज़ को, डोजिंग मॉड्यूल को बदला या फिर यूरिया टैंक को जो कंट्रोल फ्लो होता है वो जो मॉड्यूल कंट्रोल कर रहा है उसको बदलेंगे, तो उस टाइम पे हमें कैलिब्रेशन भी करना पड़ सकता है उस चीज़ों का, मॉड्यूल का, फिर प्रोग्रामिंग करना पड़ सकता है। तो वो सारा चीज़ कैसे होगा, वो भी उसके लिए भी आपको ओबीडी ओबीडी की ज़रूरत होती है, तो उसको हम भी डायग्नोस्टिक टूल यानी कि स्कैनर के थ्रू करेंगे। और अगर मान लेते हैं यूरिया का ट्रीटमेंट कर रहे हैं हम, या फिर जो भी गैस आ रहे हैं बाहर एग्जॉस्ट गैस के द्वारा जो हमें हार्मफुल होते हैं हमारे वातावरण के लिए, तो उनको ट्रीटमेंट करने में जो भी सिस्टम लगाया गया है तो उस सिस्टम में किसी प्रकार की खराबी आती है तो वो भी डायग्नोस्टिक टूल यानी स्कैनर के द्वारा डिटेक्ट किया जाएगा। और पूरी कैनबैक्स की वायरिंग तो पहले से ही आ रही थी पिछले कुछ सालों से, जो जैसे सेंसर्स हो गए, एक्चुएटर्स हो गए, आपको कंट्रोल सिस्टम के द्वारा कंट्रोल किया जा रहा था, जैसे हो गया क्रैंक सेंसर, कैम सेंसर हो गया, आपको टेम्परेचर सेंसर हो गया, रेल प्रेशर सिस्टम हो गया। तो इन सब चीज़ों का आपने देखा, पहले भी देखा है और अब आने वाले टाइम में भी देखेंगे कि कैसे काम करता है। भले ही इसकी मतलब नींव तो पहले ही जा डाली जा चुकी है, लेकिन आने वाले टाइम में ये धीरे धीरे और भी इसमें बदलाव किए जाएंगे और थोड़ा जब तक ये गाड़ी चलेगी तब तक ऐसे सिस्टम आते रहेंगे और हमारा जो मेन टूल है स्कैनर हमारा काम करते रहेगा। तो चलिए, आशा करता हूँ कि जो चीज़ मैंने आपको बताया वो समझ में आई होगी अच्छे से, और अगर आपको कोई परेशानी है तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और आगे आने वाले स्लाइड्स हमारे साथ ही एक्सप्लेन करेंगे, जहां पर आपको सीखने को मिलेगा कि जो सिस्टम है मार्केट में आने के बाद क्या चैलेंजेज होगा हमारे सामने, अगर ये ख़राब होता है तो हमारे सामने अगर आता है तो हम इसे कैसे बनाएंगे, और जहाँ पे चैलेंज होता है वहाँ पे हमारे लिए अपॉर्चुनिटी भी होता है। एक बात का आप ध्यान देना, तो हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी भी रहेगी कि अगर ये जो मॉड्यूल है वो ख़राब हो गया तो उसको कैसे हम रिप्ले रिप्लेस किए बिना रिपेयर कैसे कर दें, क्योंकि अगर हम किसी ख़राब चीज़ को रिपेयर करेंगे तो ही हमें उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलता है, अगर उसे बदल दिया तो वो तो कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ। तो चलिए, धन्यवाद, अब आगे मिलते हैं, फिर देखते हैं कि हम और आप के आ, का जो सीखने का जो दौर चल रहा है वो कब तक चलता है और हमेशा चलते रहेगा। तो thank you, धन्यवाद आप लोगों का, आप लोगों ने इतनी देर तक हमारे साथ जुड़े रहे और आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दिए गए ट्रेनिंग आपको फ़ायदेमंद रहेगा और आपको अच्छा भी लगा होगा। तो thanks, bye bye.